नमस्कार दोस्तों, आज हम डिसबर्समेंट प्रोसेस में एक और डॉक्यूमेंट के बारे में जानेंगे जिसको कुछ बैंक लेते हैं, जिसको हम power of attorney या indemnity deed के नाम से जानते हैं, जो कि लोन टेक ओवर केसेस के अंदर आता है। तो इस डॉक्यूमेंट को साइन कौन करता है? इस डॉक्यूमेंट को साइन सिक्योरिटी प्रोवाइडर नहीं करता है, इसको साइन करता है बोरोवर, जिसके नाम पे आपने लोन सैंक्शन किया है। फर्म है तो स्टैम्प साइन करेगी, इंडिविजुअल है तो इंडिविजुअल साइन करेगा। साथ में बैंक ऑफिशियल जिसको ऑथराइज किया जाता है, उसके बारे में हम जानते हैं थोड़ी देर में, तो वो साइन करता है। अब जो stamp duty होती है, कई बैंक इसके ऊपर दो हज़ार रुपये का स्टैम्प पेपर के ऊपर ये डॉक्यूमेंट बनवाते हैं। अच्छा, मजे की बात है कि कई बैंक इस डॉक्यूमेंट को लेते ही नहीं है। कई बैंक बोलते हैं कि इस डॉक्यूमेंट को स्टैम्प पेपर पे एग्जीक्यूट करने की बजाय बोरोवर के लेटर हेड पे एग्जीक्यूट कर लो, तब भी सफिशिएंट है। कई bank within the same state execute करते हैं but different stamp duty charge करते हैं। बाकी कई state to state stamp duty vary कर सकती है। तो जो डॉक्यूमेंट आज हम डिस्कस कर रहे हैं, ये डॉक्यूमेंट कोई mandatory डॉक्यूमेंट नहीं है कि हर बैंक ले, या एक पर्टिकुलर फॉर्मेट कोई इसका फिक्स्ड नहीं है, कोई एक पर्टिकुलर मेथड फिक्स नहीं है। कई स्टैम्प पेपर पे लेते हैं और कई बोरोवर के लेटर हेड पे भी ले सकते हैं, कई ये डॉक्यूमेंट नहीं भी लेते हैं, राइट। और इस डॉक्यूमेंट की जो रिक्वायरमेंट होती है, ये सिर्फ वन टाइम रिक्वायरमेंट होती है, कोई रिन्यूअल या एनहेंसमेंट के टाइम इसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती। वन टाइम रिक्वायरमेंट कब होती है? जब हमने लोन टेक ओवर करना होता है, लोन टेक ओवर करना होता है दूसरे बैंक से। और ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि ये डॉक्यूमेंट को लेना हर बैंक की तरफ से mandatory नहीं किया गया है। तो इस डॉक्यूमेंट को समझने के लिए सबसे पहले आपको एक background क्लियर होना चाहिए। background किस चीज़ का? टेक ओवर प्रोसेस का थोड़ा सा ब्रीफ background क्लियर होना चाहिए। ऑल्दो टेक ओवर प्रोसेस के ऊपर मैंने डिटेल्ड वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, आप उसको देख लीजिएगा, बट यहाँ पे मैं आपको थोड़ा ब्रीफ कर देता हूँ। देखिए, एक बोरोवर है, उस बोरोवर का HDFC bank के पास एक लोन चल रहा है। फॉर एग्जांपल कोई लैप लोन चल रहा है, लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी, एक करोड़ रुपए का उसने सैंक्शन करवाया था। अब उसका उसने रीपे कर करके उसका बैलेंस आउटस्टैंडिंग 90 लाख रुपीस रह गया है। तो इस लैप लोन को लेने के लिए उस बोरोवर ने वहां पे अपनी रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी, घर की प्रॉपर्टी को मॉर्गेज किया हुआ है, रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी को मॉर्गेज किया है, जिसकी जो भी वैल्यू हो सकती है वो आप देख लीजिए। यहाँ पे मैंने लैप की एग्जांपल ली है, same is applicable for working capital या any other type of loan जो आप टेक ओवर कर रहे हैं, जो प्रॉपर्टी बैक्ड लोन चल रहा है, राइट। तो अब क्या है कि बोरोवर HDFC bank से किसी कारणवश या तो परेशान हो गया, या उसको यहाँ पे हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट पड़ रहा है, या फॉर एग्जांपल उसको और एनहेंसमेंट चाहिए बट HDFC bank enhancement नहीं दे रहा। ये HDFC bank सिर्फ हाइपोथेटिकल एग्जांपल है, ये किसी भी बैंक के साथ प्रॉब्लम हो सकती है। तो बोरोवर ने अप्रोच किया for example Axis Axis bank को। तो एक्सिस बैंक ने उसको बोला कि सर आपका जो ये नब्बे लाख रुपए वहां पे रह गया है ना, आउटस्टैंडिंग जो है नाइन्टी लाख रुपीस का, इसको हम पिक कर लेते हैं, हम पिकअप कर लेते हैं HDFC bank से, और HDFC bank का आपका एक्सपोजर क्लोज कर देंगे। आप HDFC bank की ये घर की प्रॉपर्टी हमें दे देना। जब आपकी ये घर की प्रॉपर्टी हमारे पास आ जाएगी।
हमारे पास आ जाएगी प्रॉपर्टी, देन फिर हम आपको कुछ एडिशनल पैसा 30 लाख 40 लाख जो भी है एडिशनल पैसा भी दे देंगे और आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट भी कम कर देंगे, वो भी कम कर देंगे, वो भी रिड्यूस कर देंगे। तो बोरोवर खुश हो गया। बोरोवर कहता कि चलो बढ़िया है भाई कि मैं तो एक्सिस बैंक के पास चला जाता हूँ, एचडीएफसी का बंद कर देता हूँ एक्सपोजर। अब बोरोवर ने ये सारी शर्तों के साथ जो भी कंडीशनें थी एचडीएफसी बैंक, एक्सिस बैंक से लोन को सैंक्शन करवा लिया, राइट। अब प्रोसेस क्या होगा, अब एक्सिस बैंक ने लोन सैंक्शन कर दिया। देखिए जब बोरोवर ने एक्सिस बैंक के पास अप्लाई किया था तो 90 लाख रुपए का आउटस्टैंडिंग था। हो सकता है कि सैंक्शन होने में 15 दिन लग गए, 20 दिन लग गए, तब तक एक आध ईएमआई और चली गई और डिसबर्समेंट होने में भी 10 दिन लग गए, तब मतलब एक आध ईएमआई और निकल गई। तब एक्सिस बैंक बोरोवर को सैंक्शन होने के बाद जब डिसबर्समेंट होनी होगी, सारे डॉक्यूमेंट एग्जीक्यूट हो जाएँगे और एचडीएफसी बैंक का क्लोजर करने का टाइम आएगा, तो एक्सिस बैंक बोरोवर को बोलेगा कि पहले तो मेरे को एचडीएफसी बैंक का लेटेस्ट आउटस्टैंडिंग बताओ, लेटेस्ट आउटस्टैंडिंग बताओ, पहले 90 लाख था ठीक है, बट आज की डेट का आउटस्टैंडिंग कितना है, क्योंकि अब तो हम एचडीएफसी बैंक का क्लोजर कराने जा रहे हैं। तो बोरोवर ने लेटेस्ट आउटस्टैंडिंग निकाला तो वो बन गया 89 लाख रुपीस का, जो कि पहले था 90 लाख रुपीस। तो एक्सिस बैंक 89 लाख रुपीस का डिमांड ड्राफ्ट या चेक जो भी प्रोसेस होगा, आइडियली डिमांड ड्राफ्ट पे ऊपर बात करेंगे, डिमांड ड्राफ्ट बनाएगा 89 लाख रुपीस का और एक्सिस बैंक का एक ऑफिशियल, एक ऑफिशियल एचडीएफसी बैंक के पास जाएगा डिमांड ड्राफ्ट लेके। उस डिमांड ड्राफ्ट के ऊपर जो ये लोन चल रहा है लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी, इसका अकाउंट नंबर भी मेंशन्ड होगा और उसका आउटस्टैंडिंग भी मेंशन्ड होगा, और जो प्रॉपर्टी रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है ये भी प्रॉपर्टी के बारे में, सॉरी ये डिमांड ड्राफ्ट के ऊपर आउटस्टैंडिंग मेंशन नहीं होगा, डिमांड ड्राफ्ट तो उसी उतनी ही अमाउंट का बनेगा, बट एक्सिस बैंक एक लेटर लेके जाएगा साथ में, और लेटर के ऊपर अकाउंट नंबर, आउटस्टैंडिंग और एचडीएफसी बैंक के पास जो प्रॉपर्टी पड़ी है वो प्रॉपर्टी की डिटेल्स मेंशन्ड होगी। तो एक्सिस बैंक का बंदा एचडीएफसी के पास जाएगा, एचडीएफसी वाला बंदा उस डिमांड ड्राफ्ट को एक्सेप्ट करेगा, उस डिमांड ड्राफ्ट को एक्सेप्ट करेगा और उसको एक्सेप्ट करके डिमांड ड्राफ्ट को इन कैश करवा के अपना आउटस्टैंडिंग जो है उसको क्लोज करेगा। आउटस्टैंडिंग अगर क्लोज हो गया तो एचडीएफसी बैंक को प्रॉपर्टी रखने का कोई मतलब नहीं है, तो एचडीएफसी बैंक उस प्रॉपर्टी को इस बंदे को हैंडओवर कर देगा। ये बंदा उस प्रॉपर्टी के कागजात लेके अपने बैंक में आएगा, अपने बैंक में आने के बाद उस प्रॉपर्टी की को मॉर्टगेज करवाएगा, मॉर्टगेज करवाएगा। मीनवाइल एचडीएफसी बैंक का नो ड्यू सर्टिफिकेट भी आ जाएगा, प्रॉपर्टी भी मॉर्टगेज हो जाएगी, तो ये वाला काम कंप्लीट हो जाएगा। देन उसके बाद फिर 30-40 लाख रुपए एडिशनल छोड़ दिए जाएँगे। ये जो हमने डिस्कस किया ये स्टैंडर्ड एक तरह का प्रोसेस है टेक ओवर का। ये तो देखने में अच्छा लगता है, सुनने में अच्छा लगता है, पर प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करना बहुत डिफिकल्ट है, क्योंकि एचडीएफसी बैंक अपने कस्टमर को ईजिली क्यों छोड़ेगा?
ईजिली नहीं छोड़ेगा H D F C bank. H D F C bank अपने कस्टमर को बोलेगा, यानी कि इसको बोलेगा कि सर आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है ऐसी जो आप दूसरे बैंक के पास जा रहे हो, आपकी सारी प्रॉब्लम्स का हल मैं कर देता हूँ। पहले ये खाली H D F C bank की बात नहीं है, सारे बैंकों के साथ कहानी है। पहले तो हल नहीं किया, अब जब पता चल रहा है कि वो जा रहा है छोड़ के, तो अब हल करने के वो आगे कि आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट भी रिड्यूस कर देते हैं, आपको एनहेंसमेंट चाहिए वो भी दे देते हैं। तो बोरोवर को डबल माइंड में डाल देते हैं, डबल माइंड में डाल देते हैं। तो बोरोवर बोलता है कि सर भी मतलब मैं जाऊं कि ना जाऊं, सिर्फ अब H D F C bank के पास मेरा चल ही रहा था खाता, अब नए बैंक के बंदे कैसे होंगे कैसे नहीं मेरे को पता नहीं, तो डबल माइंड में डाल देते हैं। अब अगर बोरोवर तब भी बोले कि भाई नहीं ऐसे नहीं वैसे नहीं, मेरे को तो जाना ही जाना है, तो फिर वो थोड़ा सा कई बार बैंक्स जो होते हैं वो खाली एच डी एफ सी नहीं कोई भी बैंक तंग करना शुरू कर देते हैं बोरोवर को, ताकि वो परेशान हो और जाए ना, और बोरोवर से ज़्यादा ये बैंक परेशान हो। परेशानी कैसे? अब H D F C bank ध्यान से सुनिए, H D F C bank बोलेगा कि इसको जो एक्सिस का बंदा है, भाई तू कौन है, तू कौन है, तू यहाँ पे मेरे बैंक में क्या कर रहा है, पहले तो बाहर निकल यहाँ से, ये मेरा प्राइवेट स्पेस है, हमारा प्राइवेट एरिया है, तो तू यहाँ पे आना अलाउड नहीं है, और तू ये डिमांड ड्राफ्ट ये अकाउंट नंबर लेके क्लोज करवाने के लिए तू होता कौन है ये आने वाला, हमारा रिलेशन इसके साथ है, हमारा रिलेशन तेरे साथ कोई भी नहीं है, हम तो इसकी बात सुनेंगे, इसकी बात देखेंगे, तेरे को ऑथराइज किसने किया, तेरे को ये अधिकार कैसे किसने दिया कि तू इसके बिहाफ पे आके इसका लोन क्लोज करा के जाए और इसकी प्रॉपर्टी के कागजात हमसे लेके जाए। क्लियर है ना, समझ रहे हैं ना? H D F C bank बोलेगा कि मैं तेरे को प्रॉपर्टी के कागज क्यों दूं भाई, प्रॉपर्टी के कागज तो मैं इसको दूंगा, लोन क्लोज कराने आए तो ये बंदा क्लोज कराने आए, ये डिमांड ड्राफ्ट अपने नाम पे लेके आए, तू कौन होता है बीच में आने वाला, ठीक है। तो अब अगर कल को H D F C bank borrower को प्रॉपर्टी पेपर छोड़ दे, तो कल को बोरोवर प्रॉपर्टी पेपर लेके एक्सिस बैंक को प्रॉपर्टी पेपर ना ही दे, भाग जाए कहीं पे, तो ये भी एक बैंक, एक्सिस बैंक को रिस्क रहता है ना। और दूसरी बात, अब सारी प्रॉपर्टी के कागजात H D F C bank के पास पड़े हैं, अब एक्सिस बैंक को ये नहीं पता कि कौन-कौन से कागज पड़े हैं H D F C bank के पास, क्योंकि यूजुअली लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट कौन-कौन से प्रॉपर्टी पेपर यहाँ पे पड़े हैं, क्योंकि जब लीगल बनती है किसी प्रॉपर्टी की, लीगल के टाइम पे लॉयर 36 तरह के डॉक्यूमेंट मांगता है कि ये डॉक्यूमेंट वो डॉक्यूमेंट, बोरोवर बोल देता है कि H D F C bank के पास पड़े हैं सारे पेपर, कल को एक आध पेपर कम निकल आए, ऊपर नीचे हो जाए, तो उसका रिस्क फिर एक्सिस बैंक कैसे उठाए। तो ये सारे क्रिटिकल मैटर हो जाते हैं। तो बोरोवर का बीच में ईमानदार होना, ईमानदार होना, ऑनेस्ट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। कल को H D F C bank इसको बहका दे और ये H D F C bank के पास रुक जाए तो एक्सिस बैंक को नुकसान हो सकता है। नुकसान कैसे? अब H D F C Axis bank ने ये डिमांड ड्राफ्ट बना दिया लोन का, 90 लाख का या 89 लाख रुपीस का डिमांड ड्राफ्ट बना दिया। अब आप ध्यान से सोचिए, जब डिमांड ड्राफ्ट एक्सिस बैंक के पास बन जाता है ना, तो एच एक्सिस बैंक के पास भी इंटरेस्ट पड़ना शुरू हो जाता है उस लोन का, क्योंकि उसका लोन डिसबर्स हो गया, उसी 89 लाख रुपीस का इंटरेस्ट पड़ना एक्सिस बैंक में शुरू हो गया। अब अगर H D F C bank ने उस डिमांड ड्राफ्ट को एक्सेप्ट नहीं किया, जल्दी जल्दी टाइम पे एक्सेप्ट नहीं किया, तो H D F C bank के पास तो अभी भी ये 89 लाख रुपीस का लोन चल ही रहा है ना, ये रनिंग है लोन अभी भी क्लोज तो हुआ नहीं क्योंकि डिमांड ड्राफ्ट एचडीएफसी बैंक ने एक्सेप्ट किया नहीं, तो यहाँ पे भी इंटरेस्ट पड़ रहा है। अगर कहीं एचडीएफसी बैंक ने पंद्रह बीस दिन महीना निकाल दिया इस डिमांड ड्राफ्ट को एक्सेप्ट करने से, तो बोरोवर को यहाँ पे भी इंटरेस्ट पड़ रहा है सेम लोन पे, और सेम लोन पे यहाँ पे भी इंटरेस्ट पड़ रहा है, तो बोरोवर तो दोनों जगह नुकसान खा रहा है ना। तो बोरोवर का डाइवर्ट होना, दूसरे रास्ते पे निकल जाना कि भाई एक्सिस बैंक को भाई हाथ जोड़े आप अपना काम खत्म करो और मेरे को एचडीएफसी के पास ही रहने दो, इंटरेस्ट कॉस्ट से बचने के लिए, तो बहुत ज्यादा इसमें दिक्कत आ जाती है। और एक्सिस बैंक को जो इंटरेस्ट का खर्चा इसके पास पड़ गया, तो अगर बोरोवर ने उसको रीपे नहीं किया तो एक्सिस बैंक को इसका नुकसान उठाना पड़ जाता है। ठीक है, तो बड़ी सारी क्रिटिकलिटीज आ जाती हैं। तो इसी वजह से एक बोरोवर से एक ऑथराइजेशन लेटर लेना बड़ा जरूरी है कि बोरोवर कहीं इस चीज से भाग ना जाए और एक्सिस बैंक को कोई नुकसान हो कहीं उससे ना भाग जाए। अगर एचडीएफसी बैंक ने कोई प्रॉपर्टी के कागज पूरे नहीं दिए तो उससे कहीं अपने आप को भाग ना जाए, या कहीं एचडीएफसी बैंक ने बोरोवर को प्रॉपर्टी के पेपर रिलीज कर दिए तो कहीं उसको लेके ना भाग जाए। और इसी वजह से एक्सिस बैंक को ये इंश्योर करवाना बड़ा जरूरी हो जाता है कि हमारा बंदा पूरी तरह से ऑथराइज्ड है एचडीएफसी बैंक के पास जाने के लिए और एचडीएफसी बैंक का लोन क्लोज कराने के लिए। एचडीएफसी बैंक से ये लोन क्लोज कराने के बाद एचडीएफसी बैंक से प्रॉपर्टी पेपर सीधा अपने हाथ में लेने के लिए, रेदर देन बोरोवर को देने के बजाय अपने हाथ में लेने के लिए हमारा बंदा प्रॉपरली ऑथराइज्ड है और उसको बोरोवर ने ही अपनी अथॉरिटी लेटर देके, power of attorney देके पूरी तरीके से ऑथराइज किया है ये काम करने के लिए, तो उसको हम power of attorney लेटर बोलते हैं, जो बोरोवर एक्सिस बैंक के बंदे को, एक्सिस बैंक को देता है बना के। ठीक है, तो मेन कंटेंट क्या होता है देखिए, उसका मेन जो चीजें लिखी गई हैं, बोरोवर ऑथराइज कर रहा है, अथॉरिटी दे रहा है बैंक को डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करने की। देखिए ये बोरोवर के लेटर हेड, ये बोरोवर की तरफ से जा रही है power of attorney, तो बोरोवर लिख रहा है कि मैं अथॉरिटी देता हूं बैंक को डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करने की जो मैंने सबमिट किए हैं एचडीएफसी बैंक को, एचडीएफसी बैंक को for this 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 loan. उसमें लोन की डिटेल्स आएंगी कि कौन कौन सा लोन है, क्या क्या अकाउंट नंबर है, उस तरह की फैसिलिटीज लेने के लिए जो मैंने डॉक्यूमेंट सबमिट किए हैं, तो मैं एक्सिस बैंक को, यहाँ पे एक्सिस बैंक का नाम आएगा, ऑथराइज्ड एक्सिस बैंक की वो सारे डॉक्यूमेंट कलेक्ट कर सकता है। मैं ये एक्सिस बैंक को ऑथराइज कर सकता कर रहा हूं कि वो नॉमिनेट और अपॉइंट कर सकता है मिस्टर जो भी वहां पे रिलेशनशिप मैनेजर होगा उसको अपॉइंट कर सकता है, और जो बंदा उसने अपॉइंट किया वो मेरा अटर्नी है, मेरा रिप्रेजेंटेटिव है और मेरे बिहाफ पे काम कर रहा है। ठीक है, ये मैं ऑथराइज करता हूं। मैं जो डॉक्यूमेंट कलेक्ट करने की एक्सिस बैंक को अथॉरिटी दे रहा हूं, ये खाली कागज कलेक्ट नहीं करने, ये प्रॉपर्टी पेपर रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी के खाली कलेक्ट नहीं करने, उनको कलेक्ट करके एक्सिस बैंक उसके ऊपर सिक्योरिटी क्रिएट करेगा, मॉर्टगेज क्रिएट करेगा, ये भी अथॉरिटी मैं एक्सिस बैंक को दे रहा हूं। मैं एक्सिस बैंक को ये अथॉरिटी दे रहा हूं कि वो एचडीएफसी बैंक में जाके चेक्स, डीडी वो हैंड ओवर कर सकता है एच डी एफ सी bank को, उनसे उसकी रिसीट या एक्नॉलेजमेंट ले सकता है कि उन्होंने उसको एक्सेप्ट कर लिया, और जो ये चेक्स एंड डीडीज HDFC bank को हैंड ओवर होंगे वो लोन क्लोजर के लिए हैंड ओवर होंगे, लोन क्लोजर के लिए, खाली पैसे जमा कराने के लिए नहीं, लोन क्लोजर करने के लिए वो जमा होंगे। ये इस चीज की मैं अथॉरिटी उनको देता हूं। मैं उनको ये अथॉरिटी देता हूं कि वो सारे एक्ट्स या सारी वो कार्रवाई कर सकते हैं जो मैं करता अगर ये सब कुछ करवाने मैं जाता, और क्योंकि वो मेरी पूरी तरह से अटर्नी है, मेरे रिप्रेजेंटेटिव है। अगर इन सारे कारणवशों के दौरान अगर किसी तरह से किसी एंगल से अगर एक्सिस बैंक को कोई नुकसान होता है एचडीएफसी बैंक की वजह से या किसी भी वजह से, तो उस नुकसान की भरपाई करने के लिए मैं पूरा पूरा जिम्मेवार हूं, ये मैं अपनी अथॉरिटी बना के देता हूं। तो ये अथॉरिटी लेटर होता है या indemnity लेटर होता है जो टेक ओवर के केसेस में जाता है। तो ये वन टाइम एक्टिविटी होती है जब टेक ओवर करने जाते हैं हम दूसरे बैंक का। वंस टेक ओवर कंप्लीट हो गया तो उसके बाद इस चीज की कोई जरूरत नहीं पड़ती। ये अथॉरिटी लेटर जो होती है ये बंदा जो ये वाला अपने साथ कैरी करके लेके जा सकता है और एचडीएफसी बैंक को दिखा सकता है कि भाई मैं पूरी तरह से ऑथराइज्ड हूं ये सारी एक्टिविटीज करवाने के लिए बोरोवर के द्वारा, तो कृपया करके आप मेरी बात को सुने और मेरी बात को एक्सेप्ट करें। तो आई होप आपने अंडरस्टैंड किया होगा इस चीज को। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको गारंटी डीड के बारे में समझाऊंगा। Until then thank you very much.